नमस्कार, Lead India में आपका स्वागत है। बिहार की 243 सीटों पर मतों की गिनती शुरू हो गई है। शुरुआती रुझानों में तेजी से बढ़त बनाते दिख रहे तेजस्वी अब पिछड़ते नजर आ रहे हैं। आइए एक नजर डाल लेते हैं ताजा रुझानों पर। ताजा रुझानों में एनडीए 109 सीटों पर आगे चल रहा है, जबकि महागठबंधन 123 सीटों पर आगे बढ़ रहा है। 209 सीटों पर आए रुझानों में आरजेडी चौरासी सीटों पर और बीजेपी उनचास सीटों पर, जेडीयू 38 सीटों पर, कांग्रेस 23 सीटों पर, एलजेपी 2 सीटों पर और अन्य 13 सीटों पर आगे चल रहे हैं। बिहार विधानसभा के लिए 243 सीटों पर तीन चरणों में वोट डाले गए थे। चुनाव में जीत के लिए बहुमत का आंकड़ा 122 है। नीतीश कुमार पिछले 15 सालों से बिहार के मुख्यमंत्री हैं और लगातार चौथी बार सीएम के लिए चुनावी मैदान में हैं। तेजस्वी यादव विपक्ष के मुख्यमंत्री के उम्मीदवार हैं और एग्जिट पोल में वो नीतीश पर भारी पड़ते दिखाए गए हैं। कोरोना महामारी के बीच बिहार भारत का पहला राज्य है जहां विधानसभा चुनाव हो रहे हैं। अब देखना होगा कि बाजी किसके हाथ लगती है, नीतीश कुमार के या तेजस्वी यादव के।
इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। हमारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें।